नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए किताब लाई हूँ, खाँटी ही भली। जी हाँ दोस्तों, मैं आज इसके बारे में चर्चा करूँगी, आपके साथ बातचीत करूँगी। इसकी रचयिता है मंजुला बिष्ट। आप देख सकते हैं, यह एक काव्य है, खाँटी ही भली। तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी अवश्य दबाएँ ताकि आपको मेरा हर हर वीडियो तुरंत मिले। तो आज मैं बात करती हूँ खाँटी ही भली। यह काव्य है, पेपर बैक में 2021 में प्रकाशित हुआ है, बोधि प्रकाशन से आया है। मूल्य मात्र एक सौ पचास रुपए और पृष्ठ एक सौ चवालीस। और अब मैं बात करती हूँ मंजुला जी के बारे में। ये बन बसा उत्तराखंड निवासी हैं, इन्होंने बीए बीएड किया है, अनेक रचनाएँ प्रकाशित हुई हैं। यह इनका प्रथम काव्य है। और अब मैं बताती हूँ कि यह पुस्तक इन्होंने समर्पित की है अपने प्यारे बुब्बू को। प्यारे बुब्बू को समर्पित की उस मनोकामना को सादर समर्पित जिसमें मुझे कभी भी कलम ना छोड़ने का स्नेहाशीष गुम्फित था, ऐसा इन्होंने कहा है। और इस पुस्तक की भूमिका लिखी है राजा राम जी ने, राजा राम बहादुर जी ने लिखी है। और वे इसमें लिखते हैं इस पुस्तक के बारे में कि मंजुला के सृजन की विशेषता यह है कि उन्होंने अपने व्यक्तिगत को विस्तार दे दिया। उन्होंने अपने व्यक्तिगत संघर्ष और स्वप्नों को सामूहिकता के साझे भविष्य से जोड़ दिया है। उनकी समझ साफ है कि भविष्य अंततः सामूहिक ही होना है। उसमें भी सिर्फ मनुष्य समाज से ही नहीं, बल्कि उस, उससे प्रकृति और प्राणी जगत भी जुड़ा हुआ है। जी हाँ, यह धरती सबकी है। और आगे उन्होंने कहा है कि नए बिंबों और रूप, रूपकात्मक संयोजन से वे अपनी कविता का मुहावरा रचती हैं। इसमें बोनसाई सभ्यता के विद्रूप के रूप में आती है, ऐसा राजा राम बहादुर जी ने कहा। और अब मैं थोड़ा सा बताती हूँ इस पुस्तक के बारे में। इसमें अड़सठ मुक्त छंद कविताएँ, गद्य कविताएँ हैं, स्त्री विमर्श है इसमें, लोक भाषा के शब्द प्रयुक्त हुए हैं, वसुधैव कुटुंबकम का भाव है, सर्वमंगल मांगल्य का भाव है, प्रार्थना है सबके लिए। अनेक गुंजलकों से बुनी गई हैं कविताएँ जिन्हें सीधा समझने का प्रयास बेमानी हो जाता है। कठिन दौर की कठिन अनुभूति की कठिन अभिव्यक्ति है इसमें। घर, परिवार, देश, दुनिया की चिंता है, चिंतन है। मात्र स्त्री पुरुष की दृष्टि न होकर एक संपूर्ण व्यक्ति का दृष्टिकोण है। विचारों का गुम्फन है, अति बौद्धिकता के साथ अति संवेदना है। नए बिंब, नए प्रतीक, नए रूपक हैं जिन्हें समझने के लिए नव दृष्टि चाहिए।
इनकी कविता पढ़ने, समझने और आत्मसात करने के लिए पाठकों को अपनी दृष्टि का विस्तारण करना होगा, तभी वे उस कविताओं के मर्म को छू पाएँगे। तो इनकी कविताओं में लॉकडाउन में प्रारंभिक 21 दिन के विषय में पहली बार कविता लिखी गई है। घर लौटे नागरिक हैं, उम्मीद बाकी है, स्त्री की व्यक्तिगत भाषा, ससुराल छोड़ आई बेटी, रोज़गार छोड़ आया बेटा, प्रेम, मजदूर स्त्री, पिता का न होना, रोना निषेध है, आज की स्वार्थी संतान के बारे में बात की है इन्होंने, शारदा नदी के बारे में बात की है, और ज़मीन हवा पानी को महसूसता मैं, यह भी है इसमें। व्यक्ति युवा कर जाए, मर जाएँ तो वे वीडियो बच्चों को दिखाते जाओ, वे माचिस बनाएँ, लोहे को खाएँगे, हिंसक बनेंगे तो देश मर जाएगा। ये सारी बातें इन कविताओं में हैं, मैं बताऊँगी आगे। तो मैं सबसे पहले आपको थोड़ा बहुत मालूम हो ही गया होगा कि इसमें किस तरह की कविताएँ हैं, बड़ी अलग कविताएँ हैं, सीधी सरल कविताएँ नहीं हैं ये। तो प्रथम कविता है गंतव्य। इसमें प्रभु से विनती करती हैं कि हे प्रभु, अन्न के भरे भरे कसोरे, अलगनी पर धुले वस्त्र, पानी का नीला दरिया, झरोखे पर सूरज चाँद, पलकों की आवट पर स्वप्न, आवट मीन्स किनारे, पलकों की आवट पर स्वप्न, पुरानी पुस्तकों की सुवास, संदूकची में गाड़ी स्मृतियाँ, प्रेम की हरी उम्मीद, नफरत से दूरी, आँखों की बेलोस नमी, मिट्टी की सौंधी महक, पसीने की गंध, तलुए की थकन, ओस में विलुप्त संगीत, मुस्कान के निश्चल गीत, नवीन पगडंडियों का न्योता, सुख की सार्वजनिकता, जिजीविषा के लोकगीत, जीवन का लिहाज, मृत्यु का सम्मान सब तक पहुँचे। धरती की सरपीली तपन, आँख को आकाश का मैलापन, हवा की खामोश चिलकन, नदियों के सूखे कंठ, पर्वतों की उगड़ी छाती, लिंग परीक्षणों हेतु दुस्साहस, अनाथों की लंबी अर्जी, अकेली स्त्री के भय, बुढ़ापे की अकेली लाठी, शत्रु सेना के शहीद की बची गोलियाँ, अभिशप्त आत्माओं की कराहें, बीज की अस्वस्थता, न्याय की अंतिम उम्मीद, सर्वहारा की जिजीविषा, गूँगे के अव्यक्त विलाप, राजपथ की आशंकाएँ, दुख की गोपनीयता, मृत्यु शैया की प्रतीक्षाएँ, लावारिस की वैधता तुम तक पहुँचे। थके हाफते धूसर रंग, छूटी अधूरी कविताएँ, कहानियों में उपेक्षित चरित्र, पुरानी उलझी कपास, पुरखों के लौटने के रास्ते, बचे हुए पवित्र विश्वास, अनसुने अपराध बोध, नफरतों के अप्रेषित पत्र, रोने की कुछ छिपी जगह, प्रपंची के क्षमारत मौन अभ्यास, माँ से किया अंतिम वायदा, पिता की कुल जमा दो तस्वीरें, साथी के अलिखित प्रेम गीत, बेटू का प्रथम पग संगीत, तो रूपक देखिए, बेटू का प्रथम पग संगीत मुझ तक पहुँचे, लेकिन हे प्रभु तुम्हारे अस्तित्व के प्रति शंका और आशंका तुम तलक भी कभी ना पहुँचे, कभी ना पहुँचे, कभी ना पहुँचे। ढाई पृष्ठ की ये कविता है। और अगली कविता है हिंदी सीज रही है। शीर्षक जो कविता उसमें एक पंक्ति इसमें है, खाटी ही भली। खाटी मीन्स कड़क या शुद्ध भी कह सकते हैं। तो बड़ी अच्छी हिंदी को समर्पित देखिए कविता, हिंदी सीज रही है, शब्द देखिए। मैंने कहा इन्होंने नए बिंब प्रतीक रूपक रचे हैं कि पुरानी हिंदी बनाम नई हिंदी मौलिकता को लेकर उठे वैचारिक द्वंद्व के बीच कहीं भाषा की आत्मा लय ताल न खो दे। क्या इतना काफी नहीं है भाषा के आलोचकों और पुरोधाओं के लिए कि हिंदी खूब बोली जा रही है, लिखी जा रही है, समझी जा रही है। पुराने बासमती चावल सी हिंदी सीज रही है मनुष्य मनुष्य की आत्मा में। भाषा का नमक चढ़ने दो। उसके मन माफिक पाठकों तक, उस पाठक तक जो सिर्फ हिंदी को जानता पहचानता है, उसकी आयु को नहीं। यह हिंदी उसकी पुरखों की आदिम वाणी है। इसे बार बार फूटने दो, बहने दो, लौटने दो। रह जाए इतनी पहचान और उसकी अपनी हिंदी की, रह जाए इतनी पहचान और ठसक अपनी हिंदी की कि इसकी सभा चौपालों में आने वाले के कांधे पर अगर गंधाता नमकीन अंगोछा हो या झूलती हो कोई सुगंधित विदेशी टाई, तो भी मंच पर कोई पराई अकबकाहट न हो। जी हाँ, हमारी हिंदी है इतनी विशाल। बस उसके मुँह से जब नेह बरसे गझिन आत्मीयता से, या फूटे कोई आक्रोश भी और उस बोली की त्वरा और तेवर अपनी हिंदी का हो। भले ही वे किसी भी जनपद की हो, टूटी फूटी या मिश्रित ही सही, सौंधी ना सही, खाटी ही भली, खाटी ही भली। अनबुझी रह जाए तो कोई बात नहीं, अनसुनी रह जाए तो मलाल नहीं। देखना, हिंदी की आत्मा अपनी खूंटी से रंभाती गैया की तरह अपना नाम हर बोली में पहचान ही लेगी, हर बोली में पहचान ही लेगी। तो दोस्तों, आपने देख लिया होगा कि कुछ इसके अंदर गंभीरता है, जिससे सागर की गहराई एक गंभीर ओढ़े, ऐसी इनकी कविताएँ हैं। और इसकी आखिरी मैं पढ़ देती हूँ, अनुपस्थिति पर प्रथम श्वास। ये कविता है कि जब नेत्र मूंदने लगे, जिह्वा सूखने लगे, नाड़ी विश्रांति को व्यग्र हो, देह शीतल होने लगे, वे सब कुछ घटित होने लगे जिसे मात्र एक घटना कहकर कभी कोई मृत देह अपना अनुभव ना सुना पाया हो। तब विस्मृत करना चाहूँगी उन क्षणों को जब मातमी माहौल में मुझे धिक्कारा गया। चौराहे की उस विद्रूप हँसी पर हाथ धरना चाहूँगी जब मैं बगैर पैरवी के ही अपराधी घोषित थी। उस हृदय को खूब विराट बना देना चाहूँगी जिसकी नफरत को कभी कम न कर सकी। कड़ी धूप में खड़े उस पेड़ से क्षमादान मांगना चाहूँगी जिसके बिखरे बीजों पर मैंने कभी जल नहीं छिड़का था। उस मलान पुष्प को भी जी भरकर निहारना चाहूँगी जो सृष्टि का सबसे खूबसूरत सृजन हो सकता था। लंबे रास्ते के साथ चलते हुए वो सीमांत बिंदु देखना चाहूँगी जहाँ पहुंचकर वह रास्ता अपनी थकन उतार देता है। भविष्य की अनुपस्थिति पर प्रथम श्वास लेते हुए यह मेरी पंचभूत दैहिक कामना तो अवश्य पूर्ण हो। विलीन होते आकाश को चूमूं, छिटकते जल प्रपात को चख लूँ, सिमटती वायु को कंधों तक लबालब भर लूँ, प्रज्वलित अग्नि के स्मरण मात्र से भय मुक्त हो जाऊँ, फिर थकी हुई धरती को तत्क्षण भार मुक्त कर दूँ। मेरे जाने के बाद मेरी वसीयत में भले ही विशेष उपहार और संपत्ति घोषित न हो, मानवीय भाव भी सम्मान्य स्नेहिल न हो, जिनकी मात्रा के व्यक्तिगत आकलनों द्वारा मैं अच्छी प्यारी इंसान उचारी जा सकूँ, लेकिन हाँ, मेरी अंतिम विदाई के बाद मैं अंग रूप में वहाँ उपस्थित अवश्य रह सकूँ जहाँ कुछ हताश जीवन मेरे पार्थिव देह की उंगली पकड़ना चाहते हो। मेरे पार्थिव देह की उंगली पकड़ना चाहते हो। तो दोस्तों, आप देखिए, पढ़िए इस पुस्तक को खाँटी ही भली। तो मैं उम्मीद करूँगी कि आपको ये समीक्षा पसंद आई होगी और आपको इनकी कविताएँ भी अच्छी लगी होंगी। और अब मुझे विदा दीजिए और मैं आपके सामने नई कड़ी के साथ प्रस्तुत जल्द ही होंगी। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ।